नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मेरा नाम बंजोत है। आज हम चर्चा करेंगे Covaxin पर। Covaxin, जैसा कि आप जानते हैं, भारत में बनी हुई Corona वायरस के खिलाफ एक वैक्सीन है, जिसे हैदराबाद स्थित भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने बनाया। Corona वायरस के खिलाफ अभी तक 11 वैक्सीन्स को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO emergency use listing यानी कि EUL के तहत अप्रूव कर चुका है। Covaxin उन 11 वैक्सीन्स में से एक वैक्सीन है। पर आखिर आज अगस्त 2022 में हम आपसे Covaxin पर चर्चा करने क्यों बैठे हैं? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें कुछ महीने पहले यानी कि अप्रैल 2022 में जाना होगा। अप्रैल 2 2022 को WHO ने एक 180 वर्ड का बयान जारी किया और बयान जारी कर कहा कि हमने मार्च में भारत सरकार के अधिकारियों के साथ WHO के इंस्पेक्टर्स ने भारत बायोटेक की वो फैसिलिटी जहां पे Covaxin को बनाया जा रहा था, उसका पहला ऑन साइट इंस्पेक्शन किया और उस इंस्पेक्शन में ये पाया कि Bharat Biotech good manufacturing practices, जिसे जीएमपी भी कहा जाता है, उसे फॉलो नहीं कर रहा। इस कारण WHO ने तत्काल प्रभाव से Covaxin की सप्लाई यूएन की सभी एजेंसीज को सस्पेंड कर दी। ये वाकया हैरान कर देने वाला था, इसलिए क्योंकि 11 अप्रूव हुई वैक्सीन्स में से Covaxin इकलौती ऐसी वैक्सीन थी जिसे WHO का ये स्टेप झेलना पड़ा। गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस या जीएमपीज को आसान भाषा में समझें तो ये वो कुछ नियम है जिसे हर फार्मास्यूटिकल कंपनी को फॉलो करना होता है ताकि उसके वैक्सीन में गुणवत्ता की किसी प्रकार से कमी ना आ सके और जो गुणवत्ता क्लिनिकल ट्रायल्स में उभर के सामने आई वो गुणवत्ता ज्यों की त्यों बनी रहे। कुल मिला के क्वालिटी से किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, इसलिए गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस का फॉलो किया जाना जरूरी है। पर WHO ने जो 2 अप्रैल 2022 को स्टेटमेंट इशू किया, उसमें कोई खासे डिटेल्स नहीं थे कि आखिर जीएमपी का वो कौन सा वायलेशन WHO को मिला कि उसने इतना बड़ा स्टेप उठाया। अप्रैल के महीने में ही The Wire ने WHO को मेल किया और सवाल पूछे कि आखिर वो ऐसे कौन से वायलेशंस थे। The Wire के जवाब में WHO ने जो कहा वो इस प्रकार था। Problems were detected in some parts of the manufacturing processes. Some changes were made after the license was granted but were not submitted to the National Drug Regulator and WHO for evaluation and validation.
इसका मतलब ये था कि WHO ये कह रहा है कि उसे अपने इंस्पेक्शन के दौरान मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में कुछ प्रॉब्लम्स मिले। इसके अलावा WHO ने ये भी पाया कि WHO के अप्रूवल मिलने के बाद कंपनी ने अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में कुछ बदलाव किए और उन बदलाव के बारे में ना तो WHO को बताया, ना ही भारत के ड्रग रेगुलेटर CDSCO को बताया। WHO ने हमारे एक और सवाल के जवाब में कहा, The inspection observation indicated that there are gaps in the quality assurance mechanisms and hence the need to take precautionary measures until the gaps have been addressed. WHO कह रहा था कि क्वालिटी एश्योरेंस मैकेनिज्म यानी कि ऐसे इश्यूज जिससे कि क्वालिटी को मेंटेन किया जा सके, उनमें भी प्रॉब्लम पाई गई। पर फिर भी उन ठीक ठीक उस सवाल का जवाब नहीं था कि आखिर वो प्रॉब्लम्स क्या थी। तब हम WHO के इन दो जवाबों का अध्ययन करने के लिए एक वैक्सीन बनाने के जीएमपी एक्सपर्ट के पास पहुँचे। वो एक्सपर्ट वैक्सीन बनाने की कंपनियों में एक लंबा एक्सपीरियंस रखते थे और भारत सरकार के साथ भी काम कर चुके थे। उन्होंने कहा कि जो जवाब WHO ने आपको दिया है वो बहुत बड़े हैं। अब इसका मायने कुछ भी हो सकता है। इसका मायने ये हो सकता है कि हो सकता है कि कंपनी ने प्रोसेस इसलिए चेंज किए हो ताकि वैक्सीन के यील्ड या वैक्सीन के प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके, या फिर इसलिए चेंज किए हो ताकि रॉ मटेरियल्स की खपत को कम किया जा सके। पर इसके आगे की डिटेल्स WHO ने हमें ये कहकर बताने से मना कर दिया कि इससे ब्रीच ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी यानी कि गोपनीयता के जो नियम है वो टूट जाएंगे, इसलिए हम इससे आगे आपसे नहीं बता सकते। पर WHO ने जोर दे के ये बात कही कि चूंकि भारत सरकार के ड्रग रेगुलेटर यानी कि CDSCO के इंस्पेक्टर्स भी हमारे WHO के इंस्पेक्टर्स के साथ गए थे, इसलिए उनके पास पूरी इंस्पेक्शन रिपोर्ट की कॉपी है, आप चाहें तो उनसे मांग सकते हैं। उस रिपोर्ट की कॉपी भारत बायोटेक के पास भी थी, आप उनसे भी मांग सकते हैं। अप्रैल में ही The Wire ने CDSCO और भारत बायोटेक से दोनों से रिपोर्ट की कॉपी मांगी और WHO के द्वारा लिए गए स्टेप पर दोनों का रिस्पांस जानना चाहा। दोनों में से किसी ने भी वायर को जवाब नहीं दिया। अब कहानी अगस्त 2022 की। अप्रैल के जवाब में WHO ने The Wire से एक बात और कही थी कि यदि भारत बायोटेक एक corrective and preventive action plan, corrective यानी कि वो क्या ऐसे करेक्टिव मेजर्स उठाएगा कि उन कमियों को पूरा किया जा सके, और प्रिवेंटिव यानी कि आगे वैसी कमियां ना हो उसके लिए वो क्या कदम उठाएगा, Corrective and preventive action plan, जिसे कापा भी कहा जाता है, उसे WHO को और भारत के ड्रग रेगुलेटर CDSCO को सबमिट करेगा। उसके बाद इसका निर्णय लिया जाएगा कि आखिर इस Suspension का और इस कदम का होगा क्या। सो, अप्रैल के बाद अगस्त में The Wire ने WHO से फिर पूछा कि क्या भारत बायोटेक ने अपना कापा प्लान सबमिट किया और यदि किया तो WHO का उस पर क्या मंतव्य है। WHO ने The Wire के सवालों का जवाब देते हुए अगस्त में हमें बताया कि हाँ, कंपनी ने 16 जून 2022 को कापा प्लान दे दिया था, पर WHO उस कापा प्लान से सेटिस्फाइड नहीं था। जो ठीक ठीक बात WHO ने हमें कही इस कापा प्लान के बारे में, वो कुछ इस प्रकार थी। In summary, based on the said CAPA response, the manufacturing site for Covaxin is still considered to be operating at an unacceptable level of compliance with WHO Good Manufacturing Practices for Pharmaceutical Products guidelines. यानी कि कंपनी आज भी अगस्त में भी unacceptable level of compliance of good manufacturing practices पे काम कर रही है। आज भी जो मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस वो फॉलो कर रही है वो WHO को बिल्कुल भी मान्य नहीं है। WHO ने आगे हमसे कहा, since the CAPA report has not been accepted, there is no ground to lift the suspension or to initiate any procurement for UN agencies. यानी कि चूंकि कापा रिस्पांस से WHO खुश नहीं है, इसलिए इस बात का सवाल ही नहीं है कि जो Suspension WHO ने अप्रैल के महीने में लगाया था उसको WHO हटा दे। WHO ने अपने जवाब में, अगस्त के जवाब में हमसे एक बात और कही कि हमने कापा की ये रिपोर्ट और कापा पर हमारा मंतव्य भारत सरकार के ड्रग रेगुलेटर CDSCO को जुलाई 14 को भेज दिया है और भारत बायोटेक को भी उसका WHO का रिस्पांस जुलाई 14 को भेज दिया है। जब हमने WHO से एक बार फिर से गुजारिश की कि वो अपनी मार्च की इंस्पेक्शन की रिपोर्ट हमसे शेयर करे, तो WHO ने फिर कहा कि आपके रेगुलेटर के पास इंस्पेक्शन की रिपोर्ट रखी हुई है, आप उन्हीं से मांगिए। और कापा की रिपोर्ट पर जो हमारा रिस्पांस है वो भी जुलाई 14 को दे दिया गया है, आप उन्हीं से मांगिए। WHO के पास जाने से पहले The Wire ने सूचना के अधिकार के तहत एक याचिका डाल के भारत सरकार से पूछा कि क्या WHO की इंस्पेक्शन रिपोर्ट भारत सरकार के पास है और यदि है तो वो उसको शेयर करे। 20 जुलाई को स्वास्थ्य मंत्रालय ने The Wire की RTI की याचिका का जवाब देते हुए कहा, no such information is available. यानी कि उसने साफ-साफ इनकार कर दिया कि भारत सरकार के पास कोई इस बाबत जानकारी नहीं है।
अब हमें यहाँ ये ध्यान रखना चाहिए कि CDSCO जिसके बारे में WHO बार बार कह रहा है, वो CDSCO भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के तहत ही काम करता है। वो CDSCO जिसके बारे में WHO कह रहा है कि हमने कदम कदम पर उसको सारी जानकारियाँ दी हैं, वो CDSCO स्वास्थ्य मंत्रालय के तहत ही काम करता है। पर सूचना के अधिकार के तहत जो जवाब हमारे पास आया वो चौंकाने वाला नहीं था। ऐसा इसलिए क्योंकि एक और स्वास्थ्य पर नज़र रखने वाली पत्रकार प्रियंका पुल्ला ने भी CDSCO से अप्रैल में ही सूचना के अधिकार के तहत उस रिपोर्ट की कॉपी मांगी थी। तब CDSCO ने प्रियंका पुल्ला को जवाब देते हुए कहा कि हम तो इस बारे में कुछ जानते ही नहीं हैं। अब ये समझ के परे है कि जब CDSCO के पास वो रिपोर्ट है तो CDSCO और भारत सरकार उस रिपोर्ट को पब्लिक करने में क्यों पीछे हट रहा है। अब ये सारी कहानी सुनने का आपको आखिर क्या नफ़ा नुकसान है? इस बात को याद रखिए कि Covaxin को WHO ने अप्रूव किया है EUL listing के तहत, और WHO की गाइडलाइंस ये साफ-साफ कहती हैं कि अगर क्वालिटी और सेफ्टी के इश्यूज रिजॉल्व नहीं हुए तो EUL licence यानी कि WHO का अप्रूवल वापस भी लिया जा सकता है। वो गाइडलाइंस क्या कहती हैं वो आपको सुनाते हैं। If quality or safety issues are identified post listing, WHO may seek advice from its technical advisory group. If a quality or safety issue cannot be resolved to WHO's satisfaction, WHO reserves the right to restrict or revoke the emergency use listing of the product. यानी कि WHO अपने अप्रूवल को वापस लेने में या रिस्ट्रिक्ट करने में पीछे नहीं हटेगा अगर क्वालिटी और सेफ्टी के इश्यूज कोई कंपनी रिजॉल्व करने में फेल हो जाती है। क्या Covaxin का WHO approval या EUL listing status वापस हो सकता है? ये अब इस बात पे निर्भर करेगा कि क्या भारत बायोटेक कोई नया कापा प्लांट WHO को भेजेगा और यदि भेजता है तो उस पर WHO का क्या मंतव्य है। अप्रैल माह में ही पीटीआई ने अपने सोर्सेस के तहत एक स्टोरी लिखी थी कि भारत सरकार के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री यानी कि विदेश मंत्रालय ने विनोद पॉल, जो कि भारत सरकार के कोविड प्रबंधन के एक मुख्य चेहरा हैं, उनको आगाह किया था कि यदि इस इशू को, जो कि WHO का Suspension है, यदि इस इशू को जल्दी रिजॉल्व नहीं किया गया तो Covaxin अपना WHO का अप्रूवल खो सकती है। हालांकि अगले दिन ही भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने इस रिपोर्ट को ये कहते हुए डिनाई कर दिया गया कि इसमें बातें आउट ऑफ कंटेक्स्ट कोट की गई।
पर यदि WHO का EUL status या अप्रूवल Covaxin खो देती है तो इससे अंतर्राष्ट्रीय ट्रैवल ज़रूर प्रभावित हो सकता है। वह सारे देश जो Covaxin को आज मान्यता देते हैं, हो सकता है कि WHO यदि अप्रूवल वापस ले ले तो अप्रूवल वापस होने के बाद वह इस मान्यता को भी वापस ले ले। इसका मतलब ये हो सकता है कि वह सारे लोग जिन्होंने Covaxin लिया है उनको वैक्सीन ना लिया हुआ या अनवैक्सीनेटेड समझा जाए। बहरहाल इसका आगे क्या होगा ये तो आने वाला समय ही बताएगा। हमने अगस्त की स्टोरी के लिए भारत बायोटेक और CDSCO जो कि ड्रग रेगुलेटर है, दोनों को ही मेल में कुछ प्रश्न किए। उन प्रश्नों का मूल ये था कि आखिर उस WHO की रिपोर्ट में क्या था, आपके कापा रिस्पॉन्स में क्या था, और अब जब WHO ने वो कापा रिस्पॉन्स रिजेक्ट कर दिया है तो आप आगे क्या सोच रहे हैं। पर ना तो कंपनी भारत बायोटेक और ना ही ड्रग रेगुलेटर CDSCO ने हमारे मेल्स का जवाब देना ज़रूरी समझा। आज के दिन में Covaxin भारत में किशोरों को दी जा रही है और प्रिकॉशनरी Dose के रूप में तीसरी खुराक भी दी जा रही है। और फिलहाल भारत बायोटेक जो कि Covaxin की निर्माता है, कोविड के लिए ही एक नई वैक्सीन जो कि इंट्रानेजल वैक्सीन है उसको लॉन्च करने के लिए मार्केट में तैयार है। इस विषय पर एक विस्तृत रिपोर्ट The Wire Science में छपी है, जिसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दिया जा रहा है। उम्मीद है कि आप उसे भी ज़रूर पढ़ेंगे। आज की चर्चा में केवल इतना ही। नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।